नमस्कार दोस्तों, मैं Kinjal Choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का Pathfinder पर। तो आप मुझसे मेरे Telegram Channel पर जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको लेक्चर के उपरांत PDF अपडेट्स मिल जाएंगे और साथ ही साथ ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है जहां पर आप मुझे फॉलो करें तो मेरे द्वारा बनाई गई जितनी भी फ्री Special क्लासेस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, रिसेंटली रशिया के सॉइल क्रायोलॉजी लैबोरेटरी में एक साढ़े तीन मीटर की गहराई से खुदा हुआ परमाफ्रॉस्ट का टुकड़ा आया। इस परमाफ्रॉस्ट में कई जीव थे, जिसमें से एक जीव था डेलॉइड रोटिफर। ये करीबन 50 माइक्रोन से लेके 2 mm तक की साइज का हो सकता है ये जीव, यानी कुछ माइक्रोस्कोपिक से थोड़ा बड़ा या माइक्रोस्कोपिक लेवल तक का जीव है, मल्टी सेल्यूलर जीव है। तो ये जीव, क्योंकि ये परमाफ्रॉस्ट 24,000 साल पुराना था, जैसा रेडियो डेटिंग से पता चला, तो ये जीव भी 24,000 साल पहले इस बर्फ के टुकड़े में फंस गया था। तो साइंटिस्ट को लगा ये तो मरा हुआ होना चाहिए, यही होना भी चाहिए था। पर जैसे जैसे वो बर्फ का टुकड़ा पिघलता गया, वैसे वैसे वो डेलॉइड रोटिफर उसमें जान आती गई एंड धीरे धीरे वो मूव करने लगा, खाना भी शुरू कर दिया, खाने भी लगा एंड थोड़े ही देर में रिप्रोडक्शन भी कर देता है, यानी कंप्लीटली बैक टू लाइफ आ जाता है। तो दोस्तों, ये रिसर्च ऐसा माना जा रहा है ग्राउंड ब्रेकिंग है, क्योंकि बहुत ज्यादा हम भी रिसर्च कर रहे हैं कुछ ऐसे ही क्रायो प्रिजर्वेशन प्रोसेस पे। आपने शायद साइंस फिक्शन वाली काफी मूवीज देखी होंगी, कैप्टन अमेरिका से लेके कई मूवीज का थीम रहा है जिसमें क्रायो प्रिजर्वेशन पर फोकस रहा है। तो ये हमारी अंडरस्टैंडिंग ऑफ क्रायो प्रिजर्वेशन को कई गुना बढ़ाने वाली है, क्योंकि आज तक इतने कॉम्प्लिकेटेड लाइफ फॉर्म्स में इतनी लंबी देर तक इस प्रकार की क्रायो प्रिजर्वेशन होते हुए नहीं देखी गई है। तो आइए आज के लेक्चर में हम इसी पर चर्चा करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं न्यूज में क्या है। तो दोस्तों, जैसा आप न्यूज में देखें तो अलग-अलग न्यूज चैनल्स हैं, न्यूज प्लेटफॉर्म्स हैं, सब पर आप देख सकते हैं कि व्हील एनिमल भी इन्हीं को कहते हैं। तो and tiny animal survive after 24,000 years frozen Siberian permafrost, a big step forward. किसके लिए बिग स्टेप फॉरवर्ड है? क्रायो प्रिजर्वेशन को समझने के लिए। Scientist revive whale animals frozen for 24,000 years in Siberian soil. तो आइए सबसे पहले तो समझते हैं ये जीव कौन सी है जिसकी बात हो रही है। दोस्तों, ये जीव है डेलॉइड रोटिफर, या फिर जिसको हम कहते हैं व्हील एनिमल। व्हील एनिमल क्यों कहते हैं? तो ये देखिए डेलॉइड रोटिफर का स्ट्रक्चर है। ये 50 माइक्रोन से लेके 2 मिलीमीटर तक की साइज का हो सकता है। खासियत देखिए, इसका एक वेल डेवलप्ड बॉडी का स्ट्रक्चर है, ब्रेन है, गट्स हैं, पेट है, मसल है, साथ में रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, इंटेस्टाइन्स हैं, यानी प्रॉपरली इसमें ऑर्गन्स हैं इस जीव में। साथ ही साथ इसको डेलॉइड रोटिफर तो कहते ही, साथ साथ व्हील एनिमल भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसके माउथ के आसपास आप देखें ना तो सीलिया, हेयर लाइक स्ट्रक्चर निकले हुए रहते हैं, और जब ये मूव करता है, जब ये जीव मूव करता है तो कुछ लगता है जैसे वो चक्के की तरह घूम रहा हो।
तो इसलिए लगता है जैसे व्हील चल रहा हो उसके मुंह के पास, तो इसलिए इसको व्हील्ड एनिमल भी कहते हैं। तो दोस्तों अगर आप देखें तो ये generally fresh water aquatic ecosystems में रहते हैं और ये extreme climate, acidity, starvation, low oxygen, radiation, सालों तक डिहाइड्रेशन में सरवाइव कर सकते हैं। तो अब तक हमें लगता था 20, 25, 30 साल तक सरवाइव करेंगे, लेकिन जो नया रिसर्च, जो नई डिस्कवरी हुई है, दैट इज ग्राउंड ब्रेकिंग। तो दोस्तों आपको यहां पे बता दूं, आपको यहां पे बता दूं कि ये जीव वैसे तो इसके सिवा अन्य जीव भी हैं जो कि लंबे टाइम तक क्रायो प्रिजर्वेशन विथस्टैंड करते हैं। इससे पहले भी हमने और कई जानवरों पर भी रिसर्च किया है इस प्रकार का। तो दोस्तों इसके लिए जो प्रॉपर टर्म है दैट इज क्रिप्टोबायोसिस और एनाबायोसिस। तो ये जीव क्या करते हैं, जब क्रिप्टोबायोसिस या एनाबायोसिस के स्टेट में जाते हैं तो उस स्टेट में ये जीव जीरो मेटाबॉलिक स्टेट में चले जाते हैं, टोटली जीरो मेटाबॉलिज्म शो करते हैं, यानी कि एक प्रकार के कंप्लीट स्लम्बर, पूरे तरीके से सो जाते हैं जिसमें बॉडी पूरे तरीके से शटडाउन होके बंद हो जाती है, मरती नहीं है लेकिन जीरो मेटाबॉलिक स्टेट में चला जाता है। तो उसी को कहते हैं क्रिप्टोबायोसिस या एनाबायोसिस। तो क्रिप्टोबायोसिस में ये कोई कुछ जीव होते हैं जो कि drying, starvation, low oxygen level, low temperature survive कर पाते हैं। तो दोस्तों कुछ ही जीव कर सकते हैं ऐसा। एंड ये जीव जब वापस से यूजुअली दुर्गम परिस्थिति में इस प्रकार के क्रिप्टोबायोसिस या एनाबायोसिस में जाते हैं और जहां वापस परिस्थिति अनुकूल हो जाती है, रिहाइड्रेट करते ही विद इन फ्यू आवर्स वो ऐसे बिहेव करते हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं, वो अपना कॉन्शियस रीगेन कर दे कर जाते हैं और जल्दी खाना पीना रिप्रोडक्शन तक शुरू हो जाता है। तो इस केस में हम जिसकी बात कर रहे हैं दोस्तों वो है डेलॉइड, वो है बेलॉइड रोटिफर्स। तो अगर हम बेलॉइड रोटिफर्स की बात करें दोस्तों तो ये 24,000 साल पुराने सैंपल थे जो सॉइल से हमें पता चला है। तो 24,000 साल पुराने बेलॉइड रोटिफर क्रिप्टोबायोसिस या एनाबायोसिस शो कर रहे थे। एंड जब ये रोटिफर वाला जो बर्फ का सैंपल था जब वो पिघला, यानी जब वो थॉ किया, तो <clears throat> ये साढ़े तीन मीटर की गहराई से जो हमें परमाफ्रॉस्ट का सैंपल निकला था, जब वो थॉ किया तो ये रोटिफर मूव करने लगे, फीड करने लगे एंड यहां तक कि रिप्रोड्यूस भी करने लगे। दोस्तों आपको यहां पे बता दूं मैं, इस सैंपल में और भी कुछ जीव थे लाइक नीमेटोड, और नीमेटोड भी वापस लाइफ, वो भी कुछ इसी प्रकार का क्रिप्टोबायोसिस कर रहे थे एंड वो नीमेटोड्स भी क्रिप्टोबायोसिस कर रहे थे और वो भी बैक टू लाइफ आ गए। लेकिन क्रिप्टोबायोसिस नीमेटोड्स करते हैं ये तो हमें मालूम था, लेकिन ये भी करेंगे ये हम नहीं जानते थे कि रोटिफर्स भी इस प्रकार का क्रिप्टोबायोसिस करेंगे, ये हम नहीं जानते थे। अदर एग्जाम्पल्स दोस्तों अगर हम क्रिप्टोबायोसिस का देखें तो अंटार्कटिक मॉस, तो साइंटिस्ट ने अंटार्कटिक मॉस, मॉस कुछ इस प्रकार का आपने देखा होगा, पत्थर पे, दीवार पे लगने वाला लाइफ फॉर्म है। तो ये अंटार्कटिक मॉस, उनकी seed hundreds of thousands of years पुरानी थी, अंटार्कटिका से जो मिली थी, उसको साइंटिस्ट ने वापस ने देखा तो उसको जब अनुकूल परिस्थिति हुई तो उसमें भी लाइफ आ गई। वैसे ही जापानीज साइंटिस्ट ने 2016 में टार्डिग्रेड्स, जिनको वाटर बेयर भी कहते हैं, तो ये टार्डिग्रेड्स में वापस से लाइफ लाए वो, एंड ये 30 साल तक क्रिप्टोबायोसिस के स्टेट में थे। तो आपसे एक सवाल भी है, टार्डिग्रेड्स किसी स्पेस मिशन से कनेक्टेड है, तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा टार्डिग्रेड्स कौन से स्पेस मिशन से कनेक्टेड है रिसेंटली और वो कौन से देश का भी मिशन है एंड किस प्लैनेट के लिए था या किसके लिए था, कौन से हेवनली बॉडी के लिए था, ये भी बताइएगा। तो दोस्तों प्रीवियस रिसर्च अगर हम देखें तो रोटिफर्स हमें मालूम था कि वो deep freeze for a decade के लिए तो करते हैं, लेकिन अब हमें पता चला है कि rotifers cryptobiosis thousands of years के लिए कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये रोटिफर्स अब तक के सबसे complicated multi cellular complicated life form है जो कि इस प्रकार की क्रिप्टोबायोसिस शो कर रहे हैं। तो अब तक हमें नहीं मालूम था, अब तक simple single cell life forms करते हुए दिखे हैं, लेकिन इतना कॉम्प्लिकेटेड लाइफ फॉर्म करे तो ये हमें नहीं मालूम था, जो कि अब पता चल रहा है। निमेटोड्स भी करते हैं, निमेटोड्स के साथ साथ ये दूसरा स्पेसिमेन है जो कि multi cellular complicated life form है, जो कि इस प्रकार का लंबे टाइम तक क्रिप्टो प्रिजर्वेशन या क्रिप्टोबायोसिस शो कर रहा है। दोस्तों की टेकअवेज क्या है, क्यों ये रिसर्च इतना इंपॉर्टेंट है? दोस्तों सबसे पहले तो आप देखें, जब कोई भी जीव फ्रीज करता है तो उसके शरीर में जो सेल है, तो सेल में अगर ह्यूमन सेल की बात करें तो हमारे सेल्स में 50% करीब तो वाटर होता है। तो वो सेल जब फ्रीज करता है तो वाटर क्या बन जाएगा, आइस क्रिस्टल बन जाएगा। आपने फ्रिज बॉटल में अगर फ्रिज में पानी रखा है तो आप अगर पानी का लेवल इतना रखते हैं और उसको फ्रीजर में डाल देते हैं तो बर्फ क्या होती है, ज्यादा एक्सपैंड कर जाती है। तो कई बार अगर आप पूरा भर दें प्लास्टिक की बॉटल में पानी से और उसको फ्रीजर में डाल दें तो बॉटल फट जाता है। तो कुछ वैसा ही सेल्स के साथ भी होता है, जब सेल्स फ्रीज करने लगते हैं तो वाटर ग्रो करने लगती है और इस प्रकार से सेल वैसा ही फटने जैसा होता है और सेल्स मर जाते हैं। लेकिन रोटिफर जैसे जीव क्या करते हैं, वो कुछ स्पेशल मॉलिक्यूल बनाते हैं जो कि आइस क्रिस्टल को जमने से रोकते हैं, आइस क्रिस्टल की साइज नहीं बढ़ने देते और इस प्रकार से वो डीप स्टेट में भी सरवाइव करते हैं। वो इस स्टेट में भी फ्रीजिंग प्रोसेस को भी सरवाइव कर जाते हैं और क्रिप्टोबायोसिस शो करते हैं। तो दोस्तों अगर ये मॉलिक्यूल को हम समझ गए और इसका एप्लीकेशन बेहतर समझ गए, ये बायोलॉजिकल मैकेनिज्म हो क्या रही है क्रिप्टोबायोसिस की, मल्टी सेल्यूलर लाइफ फॉर्म शो कर रही है, अगर इसको हम समझ गए तो हो सकता है आने वाले दिनों में हम ऑर्गन प्रिजर्वेशन बेहतर समझ जाएं और मे बी एक दिन ह्यूमन प्रिजर्वेशन जैसा इस प्रकार से हो रहा है, इंसान को कैप्टन अमेरिका को क्रिप्टोबायोसिस करवा दिया, तो हो सकता है हम वो भी समझ जाएं। अगर वो मॉलिक्यूलर लेवल पे क्या हो रहा है, क्योंकि सेल प्रिजर्व हो रहा है, तो वही सेल प्रिजर्वेशन का प्रोसेस यहां भी रेप्लिकेट अगर हम कर दें तो हम भी समझ सकेंगे। तो दोस्तों बहुत ग्राउंड ब्रेकिंग रिसर्च होगा ये, लेकिन आपको बता दूं इस वक्त कोई भी मैमल क्रिप्टोबायोसिस शो नहीं किया है, तो अभी तो हम बहुत दूर हैं, हमारी अंडरस्टैंडिंग बहुत कम है क्रिप्टोबायोसिस जैसे टॉपिक पर। इसके सिवा दोस्तों एक टॉपिक, एक चीज है, एक बात है जो अभी भी अनरिजॉल्व्ड है, वो है ये रोटिफर्स। अगर आप देखें तो मिलियंस ऑफ ईयर्स में इनकी साढ़े चार सौ से ज्यादा स्पीशीज हैं, वो मिलियंस ऑफ ईयर्स से सर्वाइव भी कर रहे हैं और इतनी ज्यादा स्पीशीज डाइवर्सिटी भी है। तो ऐसा कैसे हो रहा है? क्योंकि ये रोटिफर तो एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं, दैट टू बाई पार्थिनोजेनेसिस, जो कि इवोल्यूशनरीली डिसएडवांटेज है, क्योंकि आपके जेनेटिक लेवल पे ज्यादा वेरिए-, ज्यादा वेरिएशन नहीं आएगी, क्योंकि same gene generation by generation by generation replicate होता जा रहा है, स्प्रेड होता जा रहा है, तो वही जीन जो स्टार्टिंग में कैरी किया हर ऑफस्प्रिंग में वही जीन्स जा रहे हैं। तो कैसे इतना ज्यादा डाइवर्सिटी हुआ? पार्थिनोजेनेसिस क्या है दोस्तों? तो देखिए बड़े-बड़े लाइफ फॉर्म भी पार्थिनोजेनेसिस शो करते हैं। इसमें क्या होता है, फीमेल्स अनफर्टिलाइज्ड एग से ही अनफर्टिलाइज्ड एग से ही एक मैच्योर एडल्ट में ग्रो करवा सकती हैं। यानी क्या होता है, फीमेल्स नॉर्मल अंडा देती हैं, लेकिन वो अंडा अनफर्टिलाइज्ड होता है और उसी से एक एग्जैक्ट क्लोन ऑफ मदर उस अंडे से निकल जाता है। दैट प्रोसेस इज पार्थिनोजेनेसिस। कुछ सांप भी शो करते हैं, कोमोडो ड्रैगन, गेको स्पीशीज, छिपकली स्पीशीज में बहुत कॉमन होता है, कोमोडो ड्रैगन भी ऐसा ही होता है। तो बिना मेल के फीमेल बस अपना अंडा देती हैं और उस अंडे से मदर का ही रेप्लिका यानी क्लोन उस अंडे से निकल जा रहा है। तो दैट इज पार्थिनोजेनेसिस। कभी इस पर डेप्थ में चर्चा करेंगे, कमेंट में बताइएगा अगर आप इस पर डेप्थ में चर्चा चाहते हैं हाउ पार्थिनोजेनेसिस हैपेंस, तो जरूर इस पर चर्चा भी करेंगे। तो दोस्तों आज की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर हम अच्छे से crypto preservation and crypto biosis समझ गए तो हो सकता है आने वाले दिनों में ये साइंस फिक्शन जो हमने पढ़ा है वो रियलिटी हो जाए। तो दोस्तों जब भी Unacademy आए यूज द कोड KC10, क्योंकि इससे आपको सिर्फ टेन परसेंट ऑफ नहीं मिलेगा, इससे आपको डायरेक्टली मेरी मेंटोरशिप भी मिलेगी एंड डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस मैं डायरेक्टली आपको देने वाला हूं वो हर subjects of GS, SA and geography optional को कवर करने वाली है। साथ साथ दोस्तों आपको बता दूं मैं Unacademy में इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। Unacademy सिविल सर्विस चैंपियनशिप भी है तेरह जून से, तो उसमें आप फ्री में एनरोल हो सकते हैं। और साथ ही साथ इंडिया का best programme to crack UPSC है, जो कि आप देख सकते हैं one on one personal mentoring हर हफ्ते एक बार होगी।
साथ ही साथ दोस्तों कॉम्बो प्राइसेस भी आपको बता देते हैं, 25% ऑप्शनल, 10% यूजिंग रेफरल कोड आपको डिस्काउंट मिल रहा है, तो KC10 कोड यूज करेंगे आपको फर्दर 10% डिस्काउंट मिलेगा। ये कॉस्ट है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। एक साल की कॉस्ट है 57,500। जैसे ही आप KC10 यूज करेंगे GS एंड ऑप्शनल कॉम्बो की, तो आपको कुछ इक्यावन बावन हजार पर मिल जाएगा। इसके सिवा दोस्तों UPSC CSE महा सब्सक्रिप्शन ऑफर, जिसमें एक साल का सब्सक्रिप्शन वैलिड टिल मेंस 2022 है, दो साल का सब्सक्रिप्शन वैलिड टिल मेंस 2023 है। तो दोस्तों ये 16 जून को ऑफर खत्म होने वाला है, तो now is the time, use the code KC10 and become a part of it. इसके सिवा दोस्तों इस वक्त हम आपको लोन भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखें KC10 कोड से एनरोल करें, और साथ ही साथ 20 बुक्स भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे physical copy. Iconic and plus subscription का कॉस्ट देख लीजिए दोस्तों, प्लस सब्सक्रिप्शन का दो साल का कॉस्ट है चौंसठ हजार आठ सौ रुपए, आइकनिक का एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए। After using the code KC10 नए बैचेस भी 9 जून से स्टार्ट हो चुके हैं। फ्री टेस्ट सीरीज भी है दोस्तों, और साथ ही साथ आपको मैं बता दूं Unacademy Combat इंडिया का बिगेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट है, तो KC10 से उसमें एनरोल करें एंड यही सबसे बेहतर वक्त है Unacademy सब्सक्रिप्शन लेने का, तो use the code KC10। Thank you so much for joining, have a great day.